Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो आइए देखते हैं मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे जो है वो है integration I is equal to sine inverse x का होल स्क्वायर डी एक्स। देखिए अब हमारे पास कुछ ऐसा तो है नहीं कि हमारे पास दो फंक्शन हो यहाँ पे। तो एक तरीका मेरे पास ये है कि मैं यहाँ पे साइन इनवर्स एक्स और मल्टीप्लाई बाई वन कर लूँ, ठीक है ना, sine inverse x multiply by one कर लूँ, जिससे कि दूसरा फंक्शन जो है वन बन जाएगा, दूसरा फंक्शन जिससे क्या है अपना वन बन जाएगा, ठीक है ना। देखिए अब क्या करते हैं, अब इसमें फर्स्ट फंक्शन और सेकंड फंक्शन मानना है, तो ये इनवर्स है, इनवर्स को फर्स्ट मानिए और इसको क्या मानिए, सेकंड मानिए, यही कर सकते हैं। So I is equal to integration का रूल लगेगा, first function into integration of second function one का d x minus integration of differentiation of first function. इसका डिफरेंशिएशन होता है one upon under root one minus x square, okay, और वन का integration कितना होता है एक्स का होल integration कितना हो गया डी एक्स बच्चों। तो I is equal to बेटा साइन इनवर्स एक्स है और यहाँ पर वन का integration कितना होगा एक्स माइनस, ये देखिए यहाँ पे है one upon under root one minus x square और यहाँ पर क्या हुआ है एक्स है, ठीक है ना, तो डी एक्स। अब देखो यहाँ पे अगर आप इसको टी मानते हो तो ये डी टी बन जाएगा। अब आप कहोगे सर ये टू एक्स होगा, तो टू की तो कोई चिंता करनी नहीं अपन को, घर की चीज़ है, टू का डिवाइड और टू का मल्टीप्लाई बन गया, कोई दिक्कत नहीं है। So I is equal to हो गया कितना x sine inverse x minus one upon two. अब क्या करेंगे आप देखिए इसको अंदर की चीज़ को पूरे को क्या मान लो टी, तो यहाँ पे थोड़ा सा प्रोसेस करनी पड़ेगी हमको। भाई साहब हमने x one minus x square को क्या माना है, टी माना है, तो d t by d x कितना हो जाएगा वन का जीरो और टू एक्स का होगा माइनस टू एक्स, तो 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 यहाँ से two x d x equal to कितना हो गया माइनस का डी टी, माइनस का डी टी। तो यहाँ पे देखिए टू एक्स बैठा है और ये क्या बैठा है डी एक्स, इसकी जगह क्या आएगा माइनस का डी टी, तो माइनस का अटैक से ये माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और ये क्या बन गया भाई साहब डी टी। क्लियर है। तो I is equal to हो गया कितना x sine inverse x plus one upon two. देखिए ये रूट टी ऊपर जाके टी की power minus one by two बनेगा नहीं बनेगा भाई,
सर अपॉन में माइनस टू है तो बाहर भी आएगा सर ज़्यादा हाँ बाहर आएगा।
<clears throat> अपॉन में माइनस टू है। देखिए already two x d x था ना, यहाँ पे था ना टू एक्स डी एक्स, तो इसको टू एक्स डी एक्स को माइनस डी टी कर लिया।
यस सर सर ये टू जब नीचे जाएगा तो एक्स डी एक्स बना।
भाई कौन से टू की बात कर रहे हो आप, अरे कहाँ नीचे भेजा मैंने, मैंने उसको नीचे भेजा ही नहीं, मैंने टू एक्स डी एक्स बना लिया ना, मैंने टू का मल्टीप्लाई ऊपर नीचे कर दिया था तो टू एक्स डी एक्स बन गया।
Yes sir.
देखो यहाँ पे हमारे पास में हमने टू का मल्टीप्लाई किया था और ये x था, बोले यस और नो, तो डायरेक्टली मैंने टू एक्स डी एक्स को रिप्लेस कर लिया ना, नहीं तो टू का मल्टीप्लाई डिवाइड करने की जरूरत नहीं थी, तो टू नीचे आ जाता।
सर ये yes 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 sir
तो दोनों रास्ते हैं, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
yes sir
चलो, तो x sine inverse x one upon two t की power minus one by two का Integration होगा ना। चलो इसको हल कर देता हूँ, तो x कितना हो गया, x साइन इनवर्स x और प्लस कितना हो गया वन अपॉन टू, भाई इसका कितना हो जाएगा t की power minus one by two plus one, तो वन बाई टू, और ये भी कितना आ जाएगा वन बाई टू, बोले यस और नो।
yes two से
इससे ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा कैंसिल हो गया, और केवल क्या बच गया रूट टी, क्या बच गया रूट टी, और टी अपन ने क्या माना है वन माइनस एक्स स्क्वायर, तो आंसर आ जाएगा I is equal to x sine inverse x plus under root one minus x square.
Sir आप साइन इनवर्स एक्स बता दिए आप।
क्या कह रहे हैं, एक्स का साइन इनवर्स एक्स का whole square, okay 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 okay, यहाँ साइन इनवर्स एक्स का मैंने बता दिया है एग्जैक्टली, और हमको जो चाहिए Integration चाहिए है साइन इनवर्स एक्स का होल स्क्वायर का चाहिए।
साइन इनवर्स एक्स का होल स्क्वायर नहीं बताया आप। यस
गेट लगा दो बच्चों, ठीक है। देखिए तो साइन इनवर्स एक्स के होल स्क्वायर का चाहिए। तो देखिए यहाँ पर जो प्रॉब्लम हुई है वो क्या हुआ है कि हमने यहाँ पे स्क्वायर लेना था और हमने इस क्वेश्चन को बगैर स्क्वायर का कर दिया। तो चलो ये समझ लो ये बगैर स्क्वायर का क्वेश्चन है, और एक बार फिर से हम करते हैं विद स्क्वायर वाला क्वेश्चन। तो जो क्वेश्चन आपने हमें दिया है वो है साइन इनवर्स एक्स का होल स्क्वायर और यहाँ पे डी एक्स। तो करना प्रोसेस वही है कि आपको साइन इनवर्स एक्स को आपको क्या समझ लेना है, आपको इसको फर्स्ट फंक्शन ले लेना है स्क्वायर और सेकेंड फंक्शन वन लेकर के डी एक्स कर देना है, ठीक है। अब इसके बाद फर्स्ट और सेकंड का आप रूल लगा दीजिए, तो क्या रूल लग जाएगा, first function sine inverse x का whole square into second function का Integration डायरेक्ट एक्स लिख दूं क्योंकि वन का एक्स बन जाएगा, माइनस Integration ऑफ, देखो भाई साहब ये हो जाएगा two integration of differentiation of first function, तो इसका हो जाएगा two sine inverse x, two sine inverse x, फिर साइन इनवर्स एक्स का होगा कितना one upon under root one minus x square, ठीक है ना, two sine inverse x one upon under root one minus x square. तो क्या होता है first function into integration of second function minus integration of differentiation of first function into second function का Integration. यहाँ पे कितना आ गया एक्स और ये कितना हो गया डी एक्स। तो भाई ये तो चलो मजे में अपना, ये कोई दिक्कत नहीं है, पहला पार्ट तो आ गया अपना एक्स साइन इनवर्स एक्स का होल स्क्वायर माइनस, देखो यहाँ से टू अपन चाहें तो बाहर ले लें, ओके, और यहाँ पे आपके पास क्या बच गया है sine x sine inverse x into one upon into one upon one minus x square, मतलब एक तरीके से इसको लिख सकता हूँ sine inverse x into x भी है और one upon under root one minus x square का हमको Integration करना बाकी है। देखिए अब यहाँ पे अगर आप साइन इनवर्स एक्स का Integration करते हैं तो ये आपके पास में इसका डिफरेंशिएशन यहाँ पे ये बैठा हुआ है, इसका डिफरेंशिएशन आपके पास यहाँ पे ये बैठा हुआ है, ठीक।
तो देखिए पहला मेथड तो ये अपन ने यहाँ पर आके किया है और यहाँ पर आकर के हम फंस रहे हैं। और अब हम यहाँ पर यदि कुछ पुट करना चाहें तो एक एक स्टेप हो सकता है कि यहाँ पर आकर के हम कुछ पुट कर दें। तो x की जगह मैं साइन थीटा पुट करूँ तो शायद कोई रिजल्ट बन जाए। एक बार उसको भी करके देख लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पर इस टर्म को एलिमिनेट करने में चलिए थोड़ी सी मेहनत तो कर लेते हैं, बाद में देखते हैं, क्योंकि मैथमेटिक्स अटेम्प्ट का सब्जेक्ट होती है, बिना अटेम्प्ट करे कुछ कहा नहीं जा सकता। तो ये पहला पार्ट तो इसको आप सुरक्षित रख लो। मेन हमारी लड़ाई किसके साथ है, अब इस वाले पार्ट के साथ में है, जो सेकेंड पार्ट आपके पास आ रहा है इसके साथ में है। Two sine inverse x into one upon one minus x square, ये जो है इसको अपन को खेलना है। चलो भाई तो सॉल्व करते हैं। इसको केवल मैं सॉल्व करूंगा। मैं मान लीजिए इस सेगमेंट में यहाँ पे पुट कर रहा हूँ x equal to sine theta, मैं यहाँ पे x equal to sine theta put कर रहा हूँ। It means theta equal to कितना हो जाएगा, sine inverse x. Okay, x equal to sine theta है तो इसको भाई साहब d x by d theta कर दो, और x equal to sine theta पर साइन थीटा का डिफ्रेंशिएशन बोलो कितना हो जाएगा, कॉस थीटा। तो यहाँ से डी एक्स की वैल्यू आने वाले फ्यूचर में हो जाएगी कॉस थीटा डी थीटा। चलो आ जाओ, टू साइन इनवर्स एक्स है तो एक्स की जगह साइन थीटा पुट करे हो तो sine of sine inverse sine theta केवल कितना बचेगा, थीटा बचेगा। एक्स की जगह यहाँ पे आएगा साइन थीटा, ठीक है ना, और यहाँ पर आएगा one upon under root one minus sine square theta, बोले तो कॉस थीटा, कितना हो गया कॉस थीटा, और डी एक्स की जगह कॉस थीटा डी थीटा। खत्म हो गया क्वेश्चन, आ गया आंसर, कोई दिक्कत नहीं। अब बहुत सिंप्लीफाई हो जाएगा आराम से। तो ये है फर्स्ट फंक्शन और ये क्या है सेकंड फंक्शन। तो टू थीटा साइन थीटा है तो वही आप अपना रूल लगा दीजिए फर्स्ट और सेकंड के इंटीग्रेशन वाला। देखिए टू तो बाहर रखिए, अब इसके बाद फर्स्ट फंक्शन क्या है, theta into integration of second function. Sine theta का इंटीग्रेशन कितना होता है, cos theta minus integration of diff sine theta का integration minus cos theta exactly.
Cos minus cos theta sir.
तो यहाँ पे माइनस कॉस थीटा आएगा, okay, minus integration of differentiation of theta कितना हो जाएगा वन, और साइन थीटा का इंटीग्रेशन माइनस, तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, और यहाँ पे हो गया डी थीटा, तो ये हो गया टू, यहाँ पे हो गया माइनस थीटा कॉस थीटा, और कॉस थीटा का इंटीग्रेशन बोलो कितना होता है साइन थीटा, और यहाँ पे प्लस का सी लगा दीजिए आप लगाना हो तो।
Sine theta.
तो ये मेरे पास आंसर आ चुका है। अब ये, ये जो पूरा का पूरा टर्म निकला है हमारा, ये जो इसको उठा करके हमको वहाँ पर पुट करना है, इसको उठा करके हमको जो है यहाँ पर लेकर के आना है जहाँ पर अपनी गाड़ी रुकी थी। ये देखिए यहाँ पर, ओके, तो यहाँ पर मैंने उठा करके ये इसको पुट कर दिया, ये देखिए जी। तो इसके पहले की चीज़ें मैं यथावत लिख देता हूँ। क्या है पहले की चीज़ें, पहले की चीज़ें हैं x into sine inverse x का होल स्क्वायर, ओके, और यहाँ पे माइनस टू है, इस चीज़ का ध्यान रखिए। अब माइनस टू को अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए, करना हो तो माइनस साइन को, तो थोड़ा सा सिंप्लीफाई हो जाएगा। अब बट यहाँ पे थीटा की वैल्यू आपको पुट करनी पड़ेगी। आपने थीटा क्या लिया था, Cos sine inverse x. क्या लिया था थीटा? साइन इनवर्स एक्स। तो आपको थीटा वापस यहाँ पे पुट करना पड़ेगा। देखिए कैसे पुट करते हैं, तो ये हो जाएगा आंसर हमारे पास एक्स साइन इनवर्स एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है ना। एक काम करता हूँ मैं माइनस साइन अंदर डाल देता हूँ, तो यहाँ पे क्या हो गया टू और ये माइनस का मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना हो जाएगा theta cos theta, two into theta cos theta और प्लस माइनस हो जाएगा ये माइनस साइन थीटा प्लस का कितना सी। तो एक्स साइन इनवर्स एक्स का होल स्क्वायर प्लस टू, देखिए थीटा की जगह क्या है साइन इनवर्स एक्स, ठीक है ना। और आप कॉस थीटा को क्या लिख सकते हैं, आप कॉस थीटा को लिख सकते हैं under root one minus sine square theta, और साइन थीटा की वैल्यू कितनी है एक्स है, है ना। तो ये बन जाएगा under root one minus x square minus sine theta कितना है एक्स प्लस कितना सी। तो फाइनली अब आपका आंसर पूरा किसके टर्म्स में है, एक्स के टर्म्स में है, और यही आपका आंसर बनेगा। तो नोट कर लीजिए, इस तरीके से आप साइन इनवर्स एक्स का होल स्क्वायर डी एक्स कर सकते हैं। क्या करना था आपको, आपको या तो आगे बढ़ा करके इसको सॉल्व करना था। एक और तरीका, आप शुरुआत में ही x equal to sine theta put कर दें, शुरुआत में ही एकदम, तो भी वो सोल्यूशन हो जाएगा। आप एकदम शुरुआत में ही अगर x equal to sine theta put कर देंगे तो भी आंसर वहां से आ जाएगा। क्लियर है? डन। चलिए नोट कर लीजिए इसको।